तो स्वागत है साथियों आप सभी का Study Exam Academy में। आज की क्लास बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। सामान्य विज्ञान General science की क्लास में इसमें मैं बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री तीनों सब्जेक्ट को कवर करूंगा इस छोटी सी क्लास के अंदर। मात्र मैं आपको वन लाइनर क्वेश्चन लेकर आया हूं। टोटल सत्तर क्वेश्चन है जो कि कम समय में कवर करवाऊंगा। काफी किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल में विशेष तौर से इस क्लास के अंदर से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, हंड्रेड परसेंट देख लेना आप। यहाँ से मैं सारे के सारे क्वेश्चन कवर करवा रहा हूँ, अंत तक बने रहिएगा। यदि कोई मित्र नया जुड़ा है तो लाल बटन को तोड़ मरोड़ कर चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। फर्स्ट क्वेश्चन में सबसे पहले बायोलॉजी से शुरू करूंगा, फिर केमिस्ट्री और फिर फिजिक्स। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, रक्त का थक्का जमाने वाला प्रोटीन कौन सा है? तो रक्त का थक्का जमाने वाला प्रोटीन कौन सा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फाइब्रिन प्रोटीन है। और एक क्वेश्चन यहाँ से ये पूछा जाता है कि रक्त को, जो खून होता है, उसको हमारी नलिकाओं में जमने से कौन रोकता है? तो कौन सा प्रोटीन रोकता है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये पूछा जाता है। तो ये हिपेरिन है। कौन सा है? हिपेरिन, ये भी ध्यान रखना। रक्त का थक्का जमाने वाला प्रोटीन फाइब्रिन है और रक्त को नलिकाओं में जमने से हिपेरिन नामक प्रोटीन रोकता है। आरबीसी का कब्रिस्तान किसे कहा जाता है? आरबीसी का कब्रिस्तान पलिहा या इसको तिल्ली भी बोलते हैं। पलिहा या तिल्ली को आरबीसी का कब्रिस्तान कहा जाता है। आरबीसी का जीवन काल एक सौ बीस दिन होता है और आरबीसी में केंद्रक नहीं पाया जाता है, लेकिन कुछ अपवाद भी हैं जैसे ऊंट है, जिराफ है, मेंढक है। सबसे छोटा स्तनधारी कौन सा है? सबसे छोटा यदि स्तनधारी आपको एग्जाम में पूछा जाए तो ध्यान रखना चमगादड़ है। कौन सा है? चमगादड़। ये भी काफी एग्जाम में पूछा जाता है। और सबसे बड़ा यदि स्तनधारी पूछा जाता है तो ब्लू व्हेल है। ब्लू व्हेल मछली सबसे बड़ा स्तनधारी है, सबसे छोटा चमगादड़ है। और सबसे बड़ा स्थलीय स्तनधारी है वो अफ्रीकन हाथी है। और सबसे छोटा यदि स्थलीय स्तनधारी पूछे जो स्थल पर रहने वाला तो वो छछूंदर है। अगला देखो, मानव रक्त वर्ग की खोज किसके द्वारा की गई? तो मानव रक्त वर्ग की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने उन्नीस सौ में की थी, ध्यान रखना। कार्ल लैंडस्टीनर ने मानव रक्त वर्ग की खोज की थी। कितने रक्त वर्ग है? चार है, ए, ए बी, बी और ओ। यहां से क्वेश्चन बनेंगे, मैं सारे क्वेश्चन आपको कवर करवा दूंगा। सार्वत्रिक दाता रक्त समूह कौन सा है? तो सार्वत्रिक दाता यानी जो किसी को भी रक्त दे सकता है, कौन सा रक्त समूह है? तो ओ है, ध्यान रखना, ओ किसी को भी दे सकता है। अगला देखो, सार्वत्रिक रक्तग्राही रक्त समूह कौन सा है? रक्तग्राही यानी किसी से भी रक्त को ग्रहण कर सकता है, ऐसा कौन सा रक्त समूह है? ए बी है। कौन सा है? A B.
सर्वाधिक पाया जाने वाला रक्त वर्ग कौन सा है? काफी महत्वपूर्ण है ये तो, बाकी पहले वाले दो क्वेश्चन तो हर किसी को आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर काफी विद्यार्थी गलत करते हैं। सर्वाधिक पाया जाने वाला रक्त वर्ग कौन सा है जो ज्यादातर लोगों में पाया जाता है, अधिकतर लोगों में? तो ये बी पॉजिटिव पाया जाता है, ध्यान रखना, बी पॉजिटिव। आपका रक्त वर्ग कौन सा है कमेंट करके बताना। न्यूनतम पाया जाने वाला रक्त वर्ग कौन सा है? सबसे कम लोगों में पाया जाने वाला, बहुत ही कम लोगों में यह रक्त वर्ग देखने को मिलता है, ये ओ पॉजिटिव है। जैसा कि आपको पता हो कि भारत की प्रधानमंत्री थी जो इंदिरा गांधी, प्रथम महिला प्रधानमंत्री, उनको जब गोलियां लगी थी, उनकी हत्या हुई थी, उनको जब गोलियां लगी थी तो उनको जब हॉस्पिटल में ले जाया गया तो खून की कमी हो गई थी, और उस समय उनको शरीर में कौन सा रक्त समूह था? उनका भी रक्त समूह ओ प्लस ही था, ओ पॉजिटिव था, जिसके कारण उनको खून नहीं मिल पाया था प्रधानमंत्री को भी। इतनी इस खून की कमी होती है, ध्यान रखना। हृदय की धड़कनों पर नियंत्रण कौन करता है? हम हमारे हृदय की धड़कन को कौन नियंत्रण करता है? जैसे आप एग्जाम देने जा रहे हो तो एग्जाम में आपकी धड़कनें तेज हो जाएगी, और इसको यहाँ पर कौन करेगा नियंत्रण? आपका पेसमेकर करता है। कौन करता है? पेसमेकर। ये हृदय में होता है। हृदय की एक धड़कन में लगभग कितना समय लगता है? जब हमारे हृदय की एक धड़कन धड़कती है तो कितना समय लेती है? जीरो पॉइंट आठ सेकंड का। और नाड़ी की गति कितनी होती है एक मिनट के अंदर? बहत्तर बार। कितनी बार? बहत्तर बार। अमाशय के जठरस का पीएच मान कितना होता है? अमाशय के जठरस का पीएच मान होता है एक पॉइंट दो, ये अम्लीय होता है। मानव मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? मूत्र का पीला रंग होता है यूरोक्रोम वर्ण के कारण। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम वर्ण के कारण होता है। अगला देखो, पत्तियों का हरा रंग किसके कारण होता है? पत्तियों का हरा रंग होता है क्लोरोफिल के कारण या पर्णहरित के कारण। किडनी में होने वाली पथरी किसकी बनी होती है? जो किडनी में जो पथरी होती है वो किसकी बनी होती है? ये कैल्शियम ऑक्सीलेट की बनती है। नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग दान दिया जाता है? जब नेत्र आंखों का दान किया जाता है तो आंख का जो कॉर्निया होता है वो दान में दिया जाता है। आंख से निकलने वाले आंसू का पीएच मान कितना होता है? आंख से जो आंसू निकलते हैं उनका पीएच मान होता है सात पॉइंट तीन, और सात पर क्या हो जाएगा? बिल्कुल यहां पर उदासीन। अगला देखो, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कोशिका है अंडाणु। ध्यान रखना, कौन सी कोशिका है? अंडाणु। प्रसव के दौरान गर्भाशय का आकार कौन सा हार्मोन बढ़ाता है? प्रसव क्रिया के दौरान जब गर्भाशय का आकार जब बढ़ जाता है कौन से हार्मोन के कारण? तो रिलैक्सिन के कारण। कौन सा हार्मोन है? रिलैक्सिन। इसके अलावा भी काफी क्वेश्चन बचते हैं, जैसे कि यहाँ पर दूध का पीला रंग किसके कारण होता है? कैसीन प्रोटीन के कारण होता है। गाजर का लाल रंग होता है कैरोटीन वर्ण के कारण। मिर्च का जो लाल रंग होता है वो कैप्सिथिन वर्ण के कारण होता है। इसी प्रकार टमाटर का लाल रंग लाइक्रोपिन वर्ण के कारण। फूलों का रंग होता है वो किसके कारण होता है? जेंथोफिल वर्ण के कारण होता है। ये क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं साथियों एग्जाम में।
मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर का संतुलन बनाए रखता है? तो शरीर का संतुलन कौन बनाए रखता है? अनुमस्तिष्क। अनुमस्तिष्क शरीर का संतुलन बनाए रखता है और ठंडा और गर्म का पता हमें चलता है थैलेमस से, और भूख, प्यास और गणना का हाइपोथैलेमस के द्वारा। और मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग जो याददाश्त रखता है, रीजनिंग, बुद्धिबलता, वो है परमस्तिष्क। इसके अलावा मानव मस्तिष्क का जो वजन होता है वो 1400 ग्राम होता है, पूछा जाता है मानव मस्तिष्क का वजन 1400 ग्राम लगभग लगभग दिया होता है। और इसके अंदर जो मादा होती है, महिला होती है, उनका लगभग 1300 से साढ़े तेरह सौ ग्राम इनका महिलाओं का होता है। अब देखो यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण आपके लिए मैं चीज़ लेके आया हूँ, विषाणु जनित रोग। ये रोग हर एग्जाम में पूछा जाता है। तो विषाणु से कौन कौन से रोग होते हैं, जीवाणु से कौन कौन से रोग होते हैं, मैं सारे आपको बताने वाला हूँ। हालांकि इसकी आपको यूट्यूब पर ट्रिक भी मिल जाएगी, आप सर्च कर लेना, ट्रिक से याद अच्छा होगा, फिर भी आप एक बार रिपीट मार लो, रिवीजन मार लो। विषाणु से एड्स होता है, SARS, swine flu, bird flu, polio, rabies, influenza, chicken pox, trachoma, chikungunya, dengue, meningitis, जापानी येलो फीवर और हर्पीज। ये सारे रोग विषाणु से होते हैं। एक बार स्क्रीनशॉट ले लो इनकी। भारत में पहला एड्स का रोगी कहां पर पाया गया? भारत में पहला एड्स का रोगी चेन्नई के अंदर पाया गया था। और राजस्थान में कहां पर पाया था? राजस्थान में सबसे पहले पुष्कर के अंदर, पुष्कर अजमेर। भारत में पहला एड्स का रोगी हो गया। प्रोटोजोआ जनित रोग। अब देखो प्रोटोजोआ जनित रोग कौन कौन से हैं, प्रोटोजोआ से होने वाले रोग पायरिया, पेचिस, काला जवर, मलेरिया और निंद्रा रोग। ज्यादा निंद्रा आती है ना, वो प्रोटोजोआ जनित रोग है। इसके अलावा जो मलेरिया मच्छर के काटने से, काला जवर है, पेचिस है और पायरिया, ये सभी प्रोटोजोआ जनित रोग है। ये रोग ढंग से देख लेना, पुलिस कांस्टेबल में पूछे जाएंगे। कवक जनित रोग। अब कवक से कौन कौन से रोग होते हैं? एथलीन फुट, गंजापन, आदमी गंजा हो जाता है, दाद हो जाते हैं, रिंग वर्म, दमा और छाले जो होते हैं वो कवक जनित रोग है। ये सभी कवक के कारण ही होते हैं। अगला हेलमेथिस जनित रोग। हेलमेथिस जनित रोग कौन कौन से हैं? हाथी पांव है, हाथी पांव यानी पैर जो सूजकर हाथी की तरह हो जाता है। और नारू रोग है, बाला रोग है। देखो नारू रोग और बाला रोग दोनों एक ही है, पैर के अंदर जो बाले पड़ जाते हैं। और नारू का या बाला का देवता किसे कहा जाता है? काला बाला का देवता तेजाजी को कहा जाता है, लोक देवता को। किस रोग के कारण शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनता है? कौन से रोग के कारण शरीर में जो रक्त का खून आने के बाद जो रक्त का जो थक्का बन जाता है वो नहीं बनता है? तो ये रोग है हीमोफीलिया। जिसको हीमोफीलिया रोग होता है उसके अंदर रक्त का थक्का नहीं बनता है। देखो इस हीमोफीलिया रोग की सर्वप्रथम जो खोज हुई थी वो ब्रिटेन की महारानी एलिजाबेथ में की गई थी। इसके अंदर ये हीमोफीलिया बीमारी थी, इसमें रक्त का थक्का नहीं बनता था। इसके अलावा एक और रोग पूछा जाता है वर्णांधता। कौन सा? वर्णांधता, या इसको कलर विजन, कलर ब्लाइंडनेस भी बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, आदमी को पता नहीं चलता कि कलर का, जैसे ट्रैफिक लाइट होती है ना लाल और हरी, उनका पता उसको नहीं चलता है।
यानी लाल व हरे में आदमी विभेद नहीं कर सकता। शरीर में आयरन आयरन या लोहे की कमी से कौन सा रोग होता है? आयरन या लोहा, कुछ भी बोल सकते हो, इसकी कमी से एनीमिया रोग होता है, इसको एरक्ता भी बोला जाता है। शरीर में आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? आयोडीन की कमी से गेंगा या इसे गलगंड रोग भी बोला जाता है। कौन सा? गलगंड या गेंगा रोग होता है। ये पूछे जाते हैं साथियों, जितने भी क्वेश्चन है महत्वपूर्ण क्वेश्चन ही लेकर आया हूँ, फालतू का एक क्वेश्चन नहीं है। लाइक ठोको, शेयर ठोको, नीचे कमेंट ठोको। जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? ये क्वेश्चन भी काफी महत्वपूर्ण है। जल में घुलनशील कौन कौन से विटामिन है जो जल में घुल जाते हैं? तो इसके अंदर बीसी, बीसी से बिसलेरी हो गया, पानी की बोतल जैसे जल, जल पानी, पानी किसमें है? बिसलेरी में है, बीसी बिसलेरी। तो याद रख सकते हो जल में घुलनशील विटामिन बी और सी। अगला देखो, इसके अलावा जितने भी विटामिन है वो सभी वसा में घुलनशील। विटामिन के, विटामिन देखो ए और विटामिन सी, विटामिन बी और विटामिन सी हमने देख लिया, बी सी जल में घुलनशील। इसके अलावा विटामिन ए हो गया वसा में, बी सी, इसके अलावा के डी और ई ये सभी किसमें है? वसा में घुलनशील है। और जल में घुलनशील कौन कौन से है? बी सी, बिसलेरी। वर्षा के जल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? वर्षा के जल में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन काफी पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो वर्षा के जल में विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है, ध्यान रखना। इसके अलावा गाजर के अंदर विटामिन ए होता है, कोबाल्ट धातु में भी विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है, नींबू है, संतरा है, आंवला है, इनमें विटामिन सी पाया जाता है। कौन सा? विटामिन सी, नींबू, आंवला, संतरा, जो खट्टे फल होते हैं। और दूध और अंडू में ध्यान रखना, विटामिन सी के अलावा सभी विटामिन होते हैं। दूध और अंडे होते हैं ना, उनमें विटामिन सी नहीं पाया जाता और सभी में ये होते हैं। बाकी जो एक अपवाद है दूध के अंदर, ऊँटनी का जो दूध होता है ना, ऊँटनी का, उस ऊँटनी के दूध में विटामिन सी पाया जाता है, ये एक अपवाद है। और जो सूर्य का प्रकाश है उसमें विटामिन डी पाया जाता है। ये मैं जो बता रहा हूँ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सूर्य के प्रकाश में विटामिन डी पाया जाता है। सुंदरता का विटामिन कौन सा है जिसमें व्यक्ति सुंदर होता है? किस विटामिन के कारण? विटामिन ई के कारण, विटामिन ई के कारण। रक्त का थक्का जमाने वाला, रक्त का थक्का जमता है विटामिन के के कारण। किसके कारण? के के कारण। और गर्म करने पर कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? तो विटामिन सी है वो नष्ट हो जाता है। अगला देखो, रक्त का थक्का जमाने वाला विटामिन विटामिन के है। गर्म करने पर कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? तो विटामिन सी वो नष्ट हो जाता है गर्म करने पर। मानव के चेहरे में कितनी हड्डियां होती है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, देखो हड्डियां वाला ये भी पूछा जाता है। टोटल हमारे शरीर में कितनी हड्डियां होती है? वयस्क मनुष्य के शरीर में दो सौ छह हड्डियां होती है। और हमारे चेहरे में चौदह हड्डियां होती है, हमारी खोपड़ी में आठ हड्डियां होती है। इसके अलावा बात करूं नवजात शिशु के अंदर पूछा जाता है, नवजात जो शिशु होता है उसमें तीन सौ छह हड्डियां होती है। उसके बाद बाल्य अवस्था में उसके अंदर दो सौ सत्तर हड्डियां होती है, धीरे धीरे जुड़ती रहती है।
और हड्डियों का जो अध्ययन होता है ये भी पूछा जाता है, हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजी बोला जाता है। और मानव शरीर की सबसे लंबी और मोटी हड्डी कौन सी है, ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है। मानव शरीर की सबसे लंबी और मोटी हड्डी होती है फीमर होती है। कौन सी होती है? फीमर, जांघ के अंदर। और मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी पूछ लिया जाए, ये सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, महत्वपूर्ण है। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज, जो कि कान के अंदर होती है। और मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी मैंडिबल, जबड़े के अंदर, जबड़े की जो हड्डी होती है सबसे मजबूत होती है। मानव शरीर में पेशियों की संख्या कितनी होती है? मानव शरीर में जो पेशियां होती है उसकी संख्या छह सौ उनचालीस होती है, ध्यान रखना। और सबसे बड़ी मानव शरीर की पेशी कौन सी है यह भी पूछा जाता है, तो सार्टोरियस जांघ के अंदर है, ये सबसे बड़ी पेशी है। और सबसे छोटी यानी सबसे छोटी पेशी कौन सी है, देखो मैं लिख देता हूं यहाँ पर, सबसे बड़ी यदि पेशी पूछी जाए, हड्डी नहीं, हड्डी तो हमेशा ही पूछते हैं, इस बार पेशी पूछी जा सकती है, तो सबसे बड़ी यदि पेशी पूछी जाए तो पेशी होती है सार्टोरियस, ये जांघ में होती है। और सबसे यदि छोटी पूछी जाए तो सबसे छोटी स्टेपेडियस, ये कान के अंदर होती है। इसके अलावा सबसे मोटी पेशी यदि पूछी जाए तो ग्लूटियस, और सबसे वेस्ट पेशी पूछी जाए कि सबसे बिजी रहने वाली पेशी, तो ये हृदय की जो कार्डियक पेशियां होती है वो होती है। और मानव शरीर की सबसे सक्रिय यदि पेशी पूछी जाए तो, तो सबसे ज़्यादा सक्रिय आंख की जो आइरिस होती है। और मानव शरीर की सबसे मजबूत पेशी ये जबड़े में, और सबसे चिकनी पेशी होती है वो गर्भाशय की पेशी होती है। अगला देखो, जीवित कोशिकाओं की सर्वप्रथम खोज किसने की थी? जीवित कोशिकाओं, देखो कोशिका की खोज किसने की थी? सोलह सौ पैंसठ में रॉबर्ट हुक ने की थी। और सर्वप्रथम जीवित कोशिका की खोज इसने मृत कोशिका की खोज की थी, लेकिन ध्यान रखना जीवित कोशिका की खोज एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक ने की थी, ध्यान रखना एंटोनी वॉन ल्यूवेनहोक ने सोलह सौ चौहत्तर में की थी। अगला, कोशिका का शक्तिगृह या पावर हाउस किसे कहा जाता है? कोशिका का शक्तिगृह या पावर हाउस कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। कोशिका की आत्मघाती थैली या सुसाइड बैग किसे कहा जाता है? कोशिका की आत्मघाती थैली कहा जाता है लाइसोसोम को। परमाणु की खोज किसने की? परमाणु की खोज किसने की थी भाई? तो परमाणु की खोज जॉन डाल्टन ने की थी। परमाणु के नाभिक की खोज किसने की थी? तो परमाणु के नाभिक की खोज रदरफोर्ड ने की। किसने की थी? रदरफोर्ड। इलेक्ट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? जो इलेक्ट्रॉन होते हैं परमाणु के बाहरी कक्षाओं में चक्कर लगाते रहते हैं, इनकी खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। और इलेक्ट्रॉन पर कई बार आवेश आवेश पूछ लिया जाता है, तो इलेक्ट्रॉन पर ध्यान रखना ई माइनस ऋणावेश होता है इलेक्ट्रॉन पर, और इसका जो मान होता है आवेश का मान वो होता है एक पॉइंट एक छः गुणा दस की घात माइनस उन्नीस, ये दस की घात है माइनस उन्नीस, ये होता है कुलाम, ये इसका आवेश होता है इलेक्ट्रॉन का। इसके अलावा प्रोटॉन की खोज मैं बता देता हूँ, प्रोटॉन की खोज किसने की थी? गोल्डस्टीन ने की थी। इसके अलावा न्यूट्रॉन की खोज जेम्स चैडविक ने की थी। सर्वाधिक चालक धातुएं कौन सी है? सर्वाधिक चालक धातु चांदी है। कौन सी है? चांदी। उसके बाद तांबा और एल्यूमिनियम।
पानी में आग पकड़ने वाली धातु कौन सी है? ये क्वेश्चन कहीं काफी बार रिपीट होता है। पानी में आग पकड़ने वाली धातु सोडियम है। कौन सी है? Sodium, Na। वायु में आग पकड़ने वाली धातु कौन सी है? वायु में आग पकड़ने वाली धातु पोटेशियम है। कौन सी है? पोटेशियम। पोटेशियम का प्रतीक कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अंदर देखो स्टूडेंट पी कर देते हैं पोटेशियम का, जो कि गलत है। पोटेशियम का जो प्रतीक होता है साथियों वो के होता है। क्या होता है? के। सबसे हल्की धातु कौन सी है? सबसे हल्की धातु लिथियम है। लिथियम का प्रतीक एल आई। लिथियम सबसे हल्की धातु है। सबसे भारी धातु कौन सी है? सबसे भारी धातु ओस्मियम है, ओ एस। और सर्वाधिक गलनांक वाली यदि धातु पूछ ली जाए तो सर्वाधिक गलनांक वाली धातु है टंगस्टन। कौन सी है? टंगस्टन। टंगस्टन का कई बार इसका प्रतीक पूछा जाता है तो डब्ल्यू। क्या है? डब्ल्यू। द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली धातु, द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली धातु पारा, इसको मरकरी भी बोला जाता है, एच जी। ये द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली एकमात्र धातु है। पृथ्वी पर सर्वाधिक उपयोग में ली जाने वाली धातु लोहा, कौन सी है? लोहा, आयरन नहीं, एफ ई आयरन। सबसे कठोर धातु कौन सी है? सबसे कठोर धातु, तो सबसे कठोर धातु प्लेटिनम है। कौन सी है? Platinum, P T. न्यूनतम गलनांक वाली धातु, न्यूनतम गलनांक होता है पारा, एच जी मरकरी, कितना होता है? Minus thirty nine degree Celsius. भय या डर की डर की धातु, भय या डर की धातु किसे कहा जाता है? भय या डर की धातु प्लेट प्लूटोनियम को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? प्लूटोनियम को, पी यू, प्लूटोनियम, ध्यान रखना। अगला, आशा की धातु किसे कहा जाता है? आशा की धातु यूरेनियम को कहा जाता है। किसको? यूरेनियम को, प्रतीक यू. इसे आशा की धातु। जीवन रक्षक धातु, जीवन रक्षक धातु रेडियम है। कौन सी है? Radium, R A. और भविष्य की धातु किसे कहा जाता है? भविष्य की धातु एल्यूमिनियम को कहा जाता है। किसको? एल्यूमिनियम को, ए एल। नेक्स्ट, तांबा प्लस टिन के मिश्रण से कौन सी धातु बनती है? यह क्वेश्चन काफी एग्जाम में पूछा जाता है। तो देखो कांसा, कांसा किसका मिश्रण है यह भी पूछा जा सकता है। कांसा तांबा और टिन का मिश्रण है। इसके अलावा पीतल, पीतल किससे बनता है? तांबा और जिंक से बनता है। इसके अलावा स्टेनलेस स्टील, जर्मन सिल्वर, ये सारे ऐसे एग्जाम में पूछे जाते हैं, इनको एक बार आप देख लेना सभी को। द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली ए धातु कौन सी है? द्रव्य अवस्था में पाई जाने वाली एकमात्र ए धातु ब्रोमीन है। कौन सी है? Bromine, B are. सबसे हल्की अक्रिय गैस जिसे गुब्बारों में भरा जाता है, सबसे हल्की है और अक्रिय गैस है, यानी ये बिल्कुल आग नहीं पकड़ती, किसी के साथ क्रिया नहीं करती है, हीलियम है। कौन सी है? Helium, H E. सबसे भारी अक्रिय गैस कौन सी है? सबसे भारी है और अक्रिय गैस है, ये रेडोन है। कौन सी है साथियों? रेडोन। अगला देखो, विद्युत की सुचालक धातु कौन सी है? विद्युत की सुचालक ए धातु, धातु नहीं ए धातु, ग्रेफाइट है। कौन सी है? ग्रेफाइट। ग्रेफाइट की संरचना पूछी जाती है, षट फलकीय होती है और इसका उपयोग शीशा पेंसिल में किया जाता है। शीशा जो पेंसिल होती है उसमें इसका ग्रेफाइट का उपयोग किया जाता है।
जब बर्फ पानी पर तैरती है तो इसका कितना भाग बाहर रहता है? जब पानी में बर्फ आपको पता होगी तैरती है, क्यों कहा तैरती है? क्योंकि इसका घनत्व है वो कम होता है, क्योंकि इसका बर्फ का जो घनत्व है वो पानी से कम होता है। कोई भी चीज़ यदि पानी पर तैरती है तो उसका घनत्व के कारण तैरती है, ध्यान रखना, ये पॉइंट याद रखना, घनत्व। और कितना भाग बाहर रहता है बर्फ का, तो एक बटा दस भाग है वो बाहर पानी के बाहर हमें दिखाई देता है। पूरा अंदर बर्फ पूरी तरह से अंदर नहीं डूबती है, नहीं बुरी तरह पूरी तरह से बाहर रहती है, बल्कि उसका एक बटा दस भाग ही हमें बाहर दिखाई देता है। पानी का सर्वाधिक घनत्व होता है, तो पानी का जो सर्वाधिक घनत्व होता है वो होता है चार डिग्री सेल्सियस पर। चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का सर्वाधिक घनत्व होता है और सबसे कम घनत्व होता है वो जीरो डिग्री सेल्सियस पर होता है। जानवरों के वीर्य को सुरक्षित रखने में कौन सी गैस सहायक है? तो नाइट्रोजन। कौन सी? एन ए, नाइट्रोजन गैस जानवरों के वीर्य को सुरक्षित रखने में सहायक है। हंसाने वाली गैस कौन सी है? हंसाने वाली गैस है nitrous oxide, N two O, nitrous oxide हंसाने वाली गैस है। इस गैस को छोड़ने के बाद आदमी ससुरा हंसता ही रहता है। अगला, निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? ये देखो प्रकाश की चाल निर्वात में कितनी होती है, कांच में कितनी होती है, पानी में कितनी होती है, ये क्वेश्चन एग्जाम में रिपीट होते हैं बार बार। तो निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तीन इंटू दस की घात, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। इसके अलावा यदि आपको पानी के अंदर पूछी जाए तो दो पॉइंट दो पाँच गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड पानी के अंदर होती है। और यदि आपको कांच में पूछी जाए तो दो गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड इसकी जो चाल है वो कांच के अंदर होती है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे एग्जाम में, यहाँ से आपको हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई पारी के अंदर काफ़ी क्वेश्चन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। क्लास कैसी लगी कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दिया करो। धन्यवाद, जय हिंद। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करना भूल गए हो तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें।